दोस्तों आज के इस video में हम बात करेंगे रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के द्वारा जो नई भर्ती निकाली गई है अप्रेंटिसशिप के लिए नॉर्दर्न रेलवे में, इसका फॉर्म आप कैसे भरेंगे, स्टेप बाय स्टेप मैं सभी प्रोसेस आपको इस video में लाइव दिखाने जा रहा हूं। साथियों इसका फॉर्म भरने के लिए आपकी क्वालिफिकेशन दसवीं पास होनी चाहिए, साथ में आपने आईटीआई कर रखा है तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो ये चार हज़ार छियानवे पदों पर वैकेंसी निकाली गई है। अगर कोई एस सी एस टी फीमेल है तो उन्हें किसी भी प्रकार के शुल्क देने की भी आवश्यकता नहीं है। बाकी की जो डिटेल जानकारी है अभी अपने स्क्रीन पर चलकर बताता हूं और इस video में फॉर्म भरने का स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आपको सिखाता हूं। video अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। ऐसे अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आगे भी इस प्रकार के जो भी अपडेट होगा मैं आपको देने का काम करूँगा। फिलहाल स्क्रीन पर चलता हूँ, पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप आपको समझाता हूँ।
दोस्तों अभी आप देख पा रहे होंगे railway recruitment board northern railway के हम ऑफिशियल Website पर है और यहीं पर देखेंगे इस भर्ती के लिए 16 अगस्त 2024 के डेट में इन्होंने लिंक जारी किया है जहां से आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने से पहले कुछ बेसिक जानकारी आपको जानना बिल्कुल ज़रूरी है, जिसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी आपको बताता हूं। साथियों इस भर्ती के लिए अप्लाई प्रक्रिया 16 अगस्त से स्टार्ट है। 16 सितंबर 2024 तक आवेदन करेंगे और आपकी जो मेरिट लिस्ट जारी होगी नवंबर 2024 में जारी कर दिए जाएंगे। नीचे जब आप आएंगे तो और भी डिटेल जानकारी इन्होंने दिया है, जैसे एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या है, तो एसेंशियल क्वालिफिकेशन आप सभी का जो कंप्लीट होनी चाहिए वो तेरह आठ दो हज़ार चौबीस तक हर हाल में कंप्लीट हो जानी चाहिए, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम आप दसवीं पास पचास प्रतिशत अंकों के साथ होनी चाहिए, साथ में आपने आईटीआई भी कर रखा है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट जो आपकी होगी मिनिमम 15 साल, मैक्सिमम 24 साल होगी। 16/9/2024 के अनुसार एज काउंट किए जाएंगे। अपर एज में छूट है 5 साल का एस सी एस टी को और 3 साल का छूट ओबीसी वाले कैंडिडेट को दिए गए हैं। दिव्यांग होंगे तो 10 साल की आपको इस एज में छूट मिल जाते हैं। अप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो सौ रुपये रखे गए। ये सौ रुपये जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस वालों का है। कोई कैंडिडेट अगर एस सी एस टी दिव्यांग दिव्यांग है और कोई महिला है तो उनको कोई भी एप्लीकेशन फ़ी देने की ज़रूरत नहीं है। बात करें सिलेक्शन प्रोसीजर की तो सिलेक्शन प्रोसीजर के लिए आप सभी का जो आवेदन है वो स्कैनिंग किए जाएंगे, इसमें शॉर्ट लिस्टेड किए जाएंगे, उसके आधार पर ही आप सभी का सिलेक्शन होगा। इसमें कोई रिटन एग्जाम नहीं होने वाले हैं। सिलेक्शन प्रोसीजर में डिपेंड करता है कि आपके दसवीं के मार्क्स किस अकॉर्डिंग है और आईटीआई का मार्क्स किस अकॉर्डिंग है। इन दोनों को वेटेज कर कर आपकी जो मेरिट लिस्ट है वो बनाई जाएगी। तो ये इनका ओवरऑल जानकारी था, आप एक बार खुद से भी पूरी जानकारी को समझ सकते हैं। अगर आप चाहते हैं इसके लिए अप्लाई करना तो मैं इसका लिंक जो है डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप इस पर क्लिक कर कर डायरेक्ट यहाँ पर आ जाएंगे। एक ऑप्शन मिलता है ऑनलाइन एप्लीकेशन का, जिसके सामने क्लिक करना है। पूरी जानकारी यहाँ पर भी मिल जाएगी, जिसको एक बार अच्छे से देख लेना है। साथ में वैकेंसी के बारे में भी इन्होंने बताया है, किस क्लस्टर के लिए कितनी वैकेंसी किस ट्रेड में होने वाले हैं, किस डिवीजन में होने वाले हैं। एक बार आप पूरी जानकारी जरूर देख लीजिएगा। नीचे आने के बाद यहाँ पर आएंगे तो डिक्लेयर करना है और एक ऑप्शन मिलता है प्रोसीड टू ऑनलाइन एप्लीकेशन का, जिस पर आपको क्लिक करना है। साथियों यहाँ पर अभ्यर्थी का जो पूरा नाम है बताना है, जो भी दसवीं की मार्कशीट सर्टिफिकेट होगा उसके अकॉर्डिंग ही आप जानकारी को फिल करेंगे। ईमेल आईडी बताना है, मोबाइल नंबर जो भी होगा आप बताएंगे, आपका जो भी आधार नंबर है उससे बताएंगे। डेट ऑफ बर्थ का यहाँ पर आपको डेट बतानी है, जो महीना होगा वो बताएंगे, जो ईयर होगा उससे बताना है। आपका जेंडर क्या है, आप पुरुष है या महिला है वो बताएंगे, किस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं आपको कैटेगरी आपको बतानी है। साथ में अगर आप दिव्यांग है तो बताएंगे, नहीं तो नो करेंगे। इसके अलावा अगर पूर्व सैनिक है, एक्स सर्विसमैन है तो वो बता सकते हैं, नहीं तो नो करेंगे और रजिस्टर वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके नंबर पर इसका जो यूजर आईडी है, पासवर्ड है वो भेज दिया जाता है और बताता भी है कि आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है। आपको सिंपली नीचे आना है, लॉगिन वाले विकल्प पर क्लिक करना है, जो यूजर आईडी मिले हैं उससे डालेंगे, पासवर्ड को डालना है और लॉगिन वाले विकल्प पर क्लिक करना है। अब देखिए यूजर आईडी जो आपका होता है वो आपके ईमेल आईडी ही होता है, पासवर्ड आपके नंबर पर भी या ईमेल पर भी मिल गए होंगे, उससे डालकर लॉगिन करेंगे। लॉगिन करते ही यहाँ पर आपकी डिटेल मिलती है और अगर आपका फी लगता है तो यहाँ पर फी दिखाएगा। अब यहाँ पर देखिए आपको पेमेंट करना होगा। पेमेंट करने के लिए एक ऑप्शन मिलते हैं पे ऑनलाइन फ़ी का, जिस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको पेमेंट करने के लिए अलग अलग कई सारे माध्यम हैं, आप जिस भी माध्यम से पेमेंट करना चाहें, जैसे क्यूआर कोड से करना है तो इसको स्कैन कर कर किसी भी यूपीआई से पेमेंट प्रक्रिया को पूरा करेंगे और पेमेंट करेंगे। और जिनको पेमेंट नहीं लगता है डायरेक्ट आपको फिल एप्लीकेशन का ऑप्शन मिलेगा। पेमेंट जिनका लगता है पेमेंट करने के बाद आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे फिर एक ऑप्शन मिलेगा फिल एप्लीकेशन का, जिस पर क्लिक करना है, जिसमें आपको अपनी पर्सनल डिटेल देनी होगी, जिसमें पिताजी का नाम बताना है, नेशनलिटी में आपको इंडियन चयन करना है, जो भी आपका धर्म होगा आप उसे चयन करेंगे। आइडेंटिफिकेशन मार्क्स पूछा गया है तो आपके शरीर में कोई ऐसा निशान होगा जो कटा का हो, जला का हो, वो आप बता सकते हैं। एक से अधिक निशान है तो बताएं, अन्यथा सेकेंड निशान वाले में नो मार्क भी आप लिख सकते हैं। एड्रेस बतानी है तो जो भी आपका विलेज होगा एड्रेस वन में बताएंगे, एड्रेस टू में पोस्ट ऑफिस बताएंगे, एड्रेस थ्री में पुलिस स्टेशन बताएंगे। साथ में आपका जो भी स्टेट होगा आप यहाँ से स्टेट को चयन करेंगे, स्पेसिफाई सिटी का नाम बताएंगे, पिन कोड बताएंगे और नियरेस्ट रेलवे स्टेशन का नाम आपको बताना है। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर देखेंगे एप्लीकेशन डिटेल पूछी गई है, जिसमें ट्रेड क्वालिफिकेशन की जानकारी देनी है। तो यहाँ पर आईटीआई मांगे गए तो आप बताएंगे आईटीआई। साथ में यहाँ पर पूछा गया है कि जो आपने आईटीआई किया है वो किस राज्य से आपने किया है और वो एस सी बी टी या एन सी बी टी था, वो जानकारी भी आपको मिलते हैं, वो ध्यान रखिएगा। बाकी आपको बताना है कि आपने कौन सा ट्रेड में आई टी आई कर रखा है, उसे चयन करेंगे। उसके बाद यहाँ पर क्लस्टर का विकल्प देना है कि कहाँ के लिए आपको अप्लाई करना है, उससे आप यहाँ से चयन करेंगे। फिर आपको यूनिट का नाम जो है आपको यहाँ से चयन करना है। मिनिमम एक यूनिट आप चुन सकते हैं, मैक्सिमम नौ यूनिट चुनने का विकल्प है, आप अपने अकॉर्डिंग चाहे तो यहाँ पर डाल सकते हैं। नीचे जब स्क्रॉल कर कर आएंगे, क्वालिफिकेशन के बारे में पूछी गई है कि जो आपने दसवीं किया है वो किस बोर्ड से किया है। सभी बोर्ड का आपको नाम मिलता है, आपने जिस भी बोर्ड से दसवीं पास आउट होगा उस बोर्ड को यहाँ से खोजना है। अगर बोर्ड का नाम ना मिले तो अदर बोर्ड को चुनकर अपना बोर्ड का नाम यहाँ पर लिख देंगे। किस वर्ष आपने दसवीं उत्तीर्ण किया वो बताएंगे। मार्क्स मोड बताना है कि मार्क्स में है, ग्रेड में है, सी जी पी ए में है। साथ में यहाँ पर बताना है कि मैक्सिमम कितने नंबर का एग्जाम हुए थे, उसमें आपको कितने नंबर मिले हैं और आपकी जो परसेंटेज होगी देखने को मिल जाएगा। इसी अकॉर्डिंग आईटीआई की जानकारी देनी है कि आईटीआई आपने किस बोर्ड या किस इंस्टीट्यूट से किया था, उसका नाम बताएंगे, कब पास आउट किया है, साथ में मार्क्स की जानकारी देनी है कि कितने नंबर का एग्जाम हुआ था, उसमें कितने मिले थे, आपकी क्या परसेंटेज है, वो सब जानकारी आपको देनी है। हालांकि ऊपर वाले में ऐड नहीं होगा। अब यहाँ पर आपको आईटीआई का सेमेस्टर वाइज नंबर पूछी गई है, तो जैसे फर्स्ट सेमेस्टर कब पास किया वो ईयर बताएंगे, कुल कितने का एग्जाम हुआ था उसमें कितने मिले हैं, आपकी परसेंटेज आएगी। फिर सेकेंड ईयर की जानकारी देनी है, थर्ड ईयर की और फोर्थ ईयर की जानकारी आपको देनी है। फिर एक ऑप्शन मिलेगा सेव एप्लीकेशन का, जिस पर क्लिक करना है। उसके बाद आप अगले स्टेप में आते हैं जहां पर आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा, तो click here to upload documents वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। ये सब डॉक्यूमेंट है, जैसे आईटीआई का मार्कशीट, फोटोग्राफ, टेंथ की certificate, caste certificate, left thumb impression, signature, tenth का मार्कशीट, ये सब डॉक्यूमेंट आपको देने की ज़रूरत है। तो यहाँ से आप जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड करते हैं, जैसे पहले मैं फ़ोटो अपलोड करता हूँ तो फ़ोटो को चुना हूँ और फोटोग्राफ को यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है और सबका साइज भी बताया कि फोटोग्राफ, थंब इम्प्रेशन, सिग्नेचर ये 10 से 50 के बीच में होगा। बाकी ऑल अदर डॉक्यूमेंट जो है 50 के बीच से 100 के बी के बीच में अपलोड करने होंगे। अब जब डॉक्यूमेंट अपलोड होगा इस प्रकार बताएगा डॉक्यूमेंट आपका अपलोड हो चुका है, ओके वाले विकल्प पर क्लिक करें और जो डॉक्यूमेंट अपलोड होगा स्टेटस में कंप्लीट बताएगा। साथ में आप उससे डाउनलोड कर कर भी देख सकते हैं। इसी अनुसार आईटीआई का मार्कशीट अपलोड करेंगे, फिर आपको टेंथ की marksheet, caste certificate, left thumb impression, signature और टेंथ की मार्कशीट सबको अपलोड करना है एक एक कर कर। उसके बाद आपको नीचे आना है, एक ऑप्शन मिलता है click here to review and finalize application का, जिस पर क्लिक करना है। अब आपके सामने फॉर्म का प्रीव्यू आएगा और सारा डिटेल देखेंगे आपका कंप्लीट है। लास्ट जो फाइनलाइज स्टेटस है वो अभी कंप्लीट नहीं है, फाइनलाइज करना है तो चेक बॉक्स पर टिक कर कर एक ऑप्शन मिलेगा फाइनल सबमिट एप्लीकेशन का, जिस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको जो है एक ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड प्रिंट एप्लीकेशन का, जिस पर क्लिक कर कर इसका प्रिंट आप ले सकते हैं।
दोस्तों अभी आपने देखा, मैंने इस भर्ती के बारे में पूरी जानकारी बताया कि कैसे आपको अप्लाई करना है। बाकी आगे के जो भी फर्दर अपडेट होगा मैं व्हाट्सअप चैनल, टेलीग्राम की मदद से आप सभी को उपलब्ध करवा दूंगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आज ही ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।